आप लोगों का स्वागत है mzclasses में। और जैसा कि आप लोगों को पता है कि क्लास नाइन की कल से एग्ज़ाम होने वाला है, और जो कि फर्स्ट शिफ्ट में नहीं सेकंड शिफ्ट में हमारा हिंदी और इंग्लिश का साथ में एग्ज़ाम होने वाला है। तो जिन बच्चों का कल एग्ज़ाम होने वाला है तो प्लीज़ अगर वो हमारे चैनल को अगर विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ से प्लीज़ इस वीडियो को मिस ना करो, वीडियो को पूरा देखें ताकि आपका कल एग्ज़ाम अच्छा से जाए। तो चलिए विदाउट देरी के हम लोग अपने टॉपिक की ओर चलते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले हमारे पास एक पत्र आता है जो कि पाँच नंबर के क्वेश्चन होते हैं। तो इन पत्रों में क्या होता है कि हमारे लिखने के लिए नहीं होता, उनमें जो जो मेन पॉइंट होता है उन चीज़ों को हमको जानकारी रखना है, उनको भरना होता है ऑप्शन बाय थ्रू, ठीक है। तो किन चीज़ों को हमें कौन से पत्र में किन बातों को ध्यान रखना चाहिए, इस सभी चीज़ों को अगर पता रहेगा तो हमारा क्वेश्चन एक भी गलत नहीं होगा। तो ये जो हमारे आज का जो टॉपिक है इसमें हम लोग औपचारिक पत्र मतलब ऑफिशियल लेटर के बारे में बात करेंगे, ठीक है, जिसमें टीचर को लिखना है, हेडमास्टर को लिखना है, या तो आ, क्या बोल सकते हैं थाना वगैरह का, तो उसमें किन बातों को ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको क्या करना है सर, सबसे फर्स्ट में आपको यहाँ पे टू रखना है, टी और टू याद रखना है यहाँ पे, मतलब क्या रखना है टू। उसके बाद क्या रखना है टू द प्रिंसिपल यहाँ पे भरना, ठीक है, प्रिंसिपल भरना है, या तो यहाँ पे आप हेडमास्टर भर सकते हैं, ठीक है, जैसा आपके पास ऑप्शन में रहेगा उसके अकॉर्डिंग देखना है, टू द प्रिंसिपल. उसके बाद यहाँ पे क्या स्कूल का नेम दिया हुआ रहेगा, इसमें भरने के लिए नहीं रहेगा, ठीक है, ये लिखा हुआ रहेगा। उसके बाद यहाँ पे आना, पैराग्राफ चेंज करने के बाद यहाँ पे क्या करना है, सब्जेक्ट रखना है, क्या रखना है सब्जेक्ट, मतलब विषय रखना है। फिर ड्यू टू, अब देखो अगर यहाँ पर भी नहीं रहेगा तो याद रखना आप लोगों को ड्यू टू या रिलेटेड वन वर्ड अटैच करना है, ठीक है। उसको करने के बाद हम लोग नीचे वाले पोर्शन पे आते हैं। यहाँ पे क्या होगा सर, या तो सर ओनली लिखल रहेगा या तो यहाँ पे रिस्पेक्टेड सर रहेगा, ठीक है। यहाँ पे कौन सा पॉइंट भरेंगे सर, रिस्पेक्टेड सर या तो सर भरेंगे, ठीक। आफ्टर देन यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे जो है आई मोस्ट हम्बली, यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, हम लोग उससे अपने बारे में बताते हैं। तो क्या यहाँ पे I most humbly respectfully say that, क्या है, I most humbly respectfully I want to say that, ये भरना है। उसके बाद यहाँ पे आपने डिटेल जो भी रहेगा उन चीजों को भरना। अब यहाँ पे देखें full stop, I am, I am suffering. अब जैसे कि बुखार का हम लोग पत्र लिख रहे हैं तो यहाँ पे क्या I am suffering, यहाँ पे कौन सा वर्ड डालेंगे sir, suffering with fever. So यहाँ पे क्या वर्ड डालेंगे, सो, जिस कारण I am not able to attend the class, यहाँ पे क्या वर्ड सो डालना है, ठीक। उसके पैराग्राफ चेंज करके बाद आपके पास क्या आता है, I want to, ये तो दिया हुआ है, I want to request with you, क्या होगा, I want to request you, ये वर्ड आपके पास नहीं दिया हुआ है, गलती से मैंने ये रिक्वेस्ट वर्ड दे दिया, पर एग्जाम में आपके पास रिक्वेस्ट नहीं रहेगा। तो I want to request with you please, यहाँ पे क्या वर्ड होगा प्लीज। उसके बाद क्या है गिव मी, गिव मी, जितने दिन की छुट्टी चाहिए टू डेज, तो मैं टू डेज लिख दूँ, आपको three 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 days leave मतलब छुट्टी चाहिए, फुल स्टॉप करके फॉर दिस। अब यहाँ पे क्या वर्ड याद रखना, kind, for this kind work I will be always thankful, thankful of you. क्या भरना है, for this kind work I will be always thankful of you. उसके बाद योर ओबेडियंट, यहाँ पे लवली उबली नहीं, नहीं भरना है, समझ पा रहा ना, जैसे कि योर लवली फ्रेंड, ये नहीं, आप टीचर को लवली नहीं बोल सकते। यहाँ पे आपको क्या वर्ड देना है कि आपका आज्ञाकारी, मतलब योर ओबेडियंट। यहाँ पे क्या है योर ओबेडियंट, यहाँ पे आपको नेम भरना है और आपके पास यहाँ पे क्लास है, रोल नंबर है, ठीक है। तो इन चीज़ों को आपको ध्यान में रखना। तो किन किन चीज़ों को आपको ऑफिशियल लेटर में ध्यान रखना, सबसे पहले टू प्रिंसिपल है तो प्रिंसिपल या हेडमास्टर रहेगा, उसके बाद स्कूल का नेम रहेगा, उसके बाद नीचे वाले पोर्शन तो सब्जेक्ट खाली रहेगा या ड्यू टू रिलेटेड रहेगा, नीचे वाले पोर्शन सर मोस्ट हम सर रिस्पेक्टेड सर, दोनों में से कोई एक, उसके बाद नीचे आई मोस्ट हम्बली, ये line I most humbly respectfully I want to say that, ठीक है। उसके बाद अगर जिस चीज़ के बारे में बोला सफरिंग वफरिंग कर रहा है तो उसके बाद so I want to, I am not able to attend the class, ये अब ये पॉइंट यार I want to request with you, क्या I want to request with you, ये वाले वर्ड, ठीक है। प्लीज गिव मी, क्या प्लीज गिव मी, ये वाले point with you two days ले for this kind work, kind work I will be always thankful of you. और ये वाला तो याद रखना ही रखना है आपको कि यहाँ पे क्या होगा, ओबेडियंट, ये ओबेडियंट ये याद रखना है, कौन कौन सा चीज, रिक्वेस्ट याद रखना है, काइंड वर्क याद रखना है, प्लीज याद रखना है, मोस्ट हम्बली रिस्पेक्टफुली ये वाले वर्ड, सब्जेक्ट, प्रिंसिपल और उसके बाद ये टू। तो इन बातों को अगर याद रखते हैं तो आपका ऑफिशियल लेटर से जो क्वेश्चन होगा वो छूटेगा नहीं और आपका पाँच पाँच नंबर किसी भी कारण किसी भी वश आपका आंसर मतलब नंबर आ ही जाएगा, आपके पास छूटेगा नहीं। तो आई होप आप लोगों को ये बातें समझ में आ गई होगी कि ऑफिशियल लेटर में किन बातों का हमको ध्यान रखना है। अगर आप लोगों को मेरा वीडियोज़ अच्छा लगा होगा, मेरा वीडियोज़ बनाने का तरीका अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ से प्लीज़ आप लोग ज़रूर से ज़रूर कमेंट करें और बताएं कि कौन सा ऐसा टॉपिक है जो छूट रहा है जिस पे मुझे वीडियोज़ बनाना चाहिए। तो मैं देखना चाहता हूँ कि आज जैक वालों पे ये दम है कि नहीं वो।